चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं पार्ट जो हमारे Economics का पार्ट फाइव है। इससे पहले हम लोग फोर पार्ट देख चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने इन्फ्लेशन यानी कि मुद्रास्फीति की जो डेफिनेशन होती है इसके बारे में देखा था और इसके इम्पैक्ट के बारे में देखा था। इसकी हम लोगों ने काफ़ी विस्तृत जानकारी ली थी। अगर मैं आपको एक शॉर्ट में यहाँ पर बता देता हूँ कि हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में क्या देखा है, तो हम लोगों ने देखा था कि मुद्रास्फीति किसे कहते हैं, जब गुड्स यानी कि वस्तुएं और सर्विसेज यानी कि सेवाएं, इनके मूल्यों में निरंतर वृद्धि होती रहती है, तो इस अवस्था को हम लोगों ने क्या कहा था, मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन। ओके, तो इसकी डेफिनेशन अगर आप लोग लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं कि जब वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों में निरंतर वृद्धि होती रहती है तो इस अवस्था को क्या कहते हैं, मुद्रास्फीति। ओके, चलिए हम लोग देखते हैं कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मुद्रास्फीति का वर्गीकरण। चलिए हम लोग अपना जो मेन टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में हम लोग जानते हैं कि मुद्रास्फीति का वर्गीकरण। देखिए, मुद्रास्फीति का वर्गीकरण हम दो तरह से कर सकते हैं। नंबर एक, कारण के आधार पर। देखिए, कारण के आधार पर का क्या मतलब है कि मुद्रास्फीति जो बढ़ती है उसका कोई ना कोई तो ऐसा कारण होता होगा जिस कारण मुद्रास्फीति बढ़ रही है। तो मुद्रास्फीति के जो कारण होते हैं इसके बढ़ने के, उनके आधार पर एक हमने वर्गीकरण कर दिया। इसी तरह हमने दूसरी तरह जो मुद्रास्फीति होती है उसका कोई ना कोई तो रेट होता होगा ना जिस दर पर इन्फ्लेशन बढ़ता है। ओके, इन्फ्लेशन बढ़ता है जैसे कि वो जीरो परसेंट हो सकता है, एक परसेंट हो सकता है, दो परसेंट होता है, तीन परसेंट हो सकता है या फिर दस परसेंट हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। अब इनके आधार पर हमने एक वर्गीकरण किया है किसका, मुद्रास्फीति का। ओके, चलिए हम लोग आगे देखते हैं कि कारण के आधार पर मुद्रास्फीति। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं कारण के आधार पर मुद्रास्फीति। देखिए, कारण के आधार पर मुद्रास्फीति होती है वो हम तीन भागों में इसको बांट करके देख सकते हैं। एक होता है मांग मांग जनित मुद्रास्फीति, इसको बोलते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन। दूसरा होता है कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन और तीसरा होता है स्ट्रक्चरल इन्फ्लेशन। देखिए, डिमांड पुल इन्फ्लेशन की अगर हम लोग बात करें तो इसको हिंदी में कहते हैं मांग जनित मुद्रास्फीति। ओके, मांग जनित मुद्रास्फीति का मतलब क्या है, जब मार्केट में मांग बढ़ जाती है, डिमांड बढ़ जाती है, तो इसके कारण क्या हो जाएगा, प्राइस बढ़ जाएंगे। तो प्राइस बढ़ने की अवस्था को हम लोगों ने क्या नाम दिया था, मुद्रास्फीति। देखिए, आप ये मांग है, ये मांग बढ़ती है तो कैसे प्राइस बढ़ जाते हैं, ये मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि किसी मार्केट में मानते हैं कि सौ किलो टमाटर हैं। ओके, सौ के जी क्या है, टमाटर हैं। अब यहाँ पर डिमांड बढ़ गई है। अब डिमांड बढ़ गई है तो क्या हो गया, अब लोग हैं वो दो सौ किलो टमाटर की मांग कर रहे हैं।
200 किलो जो टमाटर हैं इसकी क्या कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं। यानी कि इतने सारे लोग आ गए कि वो 200 किलो टमाटर चाहते हैं। अब वो 200 किलो टमाटर चाहते हैं, लेकिन मार्केट में कितना है, सिर्फ 100 किलो। तो जो यहाँ के जो दुकानदार होंगे वो क्या करेंगे, इसके प्राइस बढ़ा देंगे ना, इसके प्राइस बढ़ा देंगे। क्यों बढ़ा देंगे? क्योंकि डिमांड ज़्यादा है। वो कहेंगे जिसके पास पैसे ज़्यादा हैं वो आकर के हमसे ख़रीद ले। तो क्या हुआ, इससे क्या हुआ, मांग बढ़ने से क्या हो गया कि चीज़ों की प्राइस बढ़ गए। जब चीज़ों की प्राइस बढ़ जाती है, यानी कि गुड्स और सर्विसेज होते हैं, इनके प्राइस हो, इनके प्राइस में वृद्धि हो जाती है, तो हम इस अवस्था को क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन कहते हैं। ओके, तो इसीलिए इसको नाम दिया गया है मांग जनित मुद्रास्फीति। क्यों? क्योंकि ये किसके कारण उत्पन्न हो रही है, मांग के कारण उत्पन्न हो रही है, इसीलिए इसको हमने नाम दे दिया मांग जनित मुद्रास्फीति। इंग्लिश को, इसको इंग्लिश में कहते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन। ओके, अब देखिए मांग किस लिए बढ़ सकती है, यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि मांग क्यों बढ़ सकती है। आपके दिमाग में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, आखिर ये मांग मार्केट में क्यों बढ़ गई हो। अब देखिए इसका मतलब हो सकता है कि तरलता बढ़ जाए। तरलता का मतलब है कि जो मुद्रा होती है, मुद्रा होती है कि जितनी ज़्यादा लोगों के पास जाएगी, ओके, जितनी ज़्यादा लोगों के पास जाएगी तो इसी को कहते हैं तरलता ज़्यादा है। जैसे कि आपके पास दस रुपये हैं, आपने इस दस रुपये को खर्च किया और किसी दुकानदार को दे दिया, दुकानदार ने इसको आगे दे दिया, फिर ये इसी दस रुपये को आगे और किसी ने दे दिया, तो क्या हो रहा है, ये, ये दस रुपये है, ये एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, तो इसी को क्या कहते हैं, तरलता कहते हैं। ओके, तरलता कहते हैं। तरलता इसको क्यों कहते हैं, देखिए तरल पदार्थ होता है वो भी क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह जाता है ना, अगर हम उसे स्वतंत्र जगह पे छोड़ दें तो वो क्या तरल पदार्थ एक जगह पे रहेगा? नहीं, वो क्या हो जाएगा, एक जगह से दूसरी जगह चला जाएगा। इसीलिए यहाँ से ही इसको लिया गया है तरलता को। जिस तरह मुद्रा होती है वो एक जगह से दूसरी जगह जितनी ज़्यादा जाएगी हम कहेंगे तरलता उतनी ज़्यादा है। ओके, अब देखिए तरलता बढ़ेगी जब लोग एक, एक इंसान जाकर के दूसरे से खरीदेगा, दूसरा तीसरे से खरीदेगा, तो इससे क्या होगा, मांग बढ़ सकती है ना। दूसरा कारण क्या हो सकता है, रोजगार बढ़ जाए। जब रोजगार बढ़ेगा, पहले मानते हैं कि सौ लोग थे, सौ लोग थे, ये इनके पास रोजगार था, तो यही जाकर के मांग कर रहे थे। लेकिन अब क्या हुआ, दो सौ लोगों के पास रोजगार है, तो इन दो सौ रो-, दो सौ लोग हैं, इन सभी के पास पैसे आएंगे ना, ये पैसे लेकर के कहाँ जाएंगे, मार्केट में जाएंगे। ओके, इस मार्केट में जाकर के क्या करेंगे, डिमांड करेंगे। हो सकता है लोगों की आय बढ़ जाए। पहले कुछ लोग थे जिनकी आय सौ रुपये थी, ओके, लेकिन अब हो सकता है लोगों की आय पाँच सौ रुपये हो जाए। तब ये क्या करेंगे, इनके पास अतिरिक्त आय होने के कारण ये कहाँ जाएंगे, मार्केट में जाएंगे। मार्केट में जाकर के क्या करेंगे, मांग करेंगे। ओके, तो मांग करेंगे तो फिर से क्या हो सकता है, इन्फ्लेशन बढ़ सकता है।
दूसरा क्या रीज़न हो सकता है? दूसरा रीज़न हो सकता है, हो सकता है बैंक की जो दरें हैं वो कम हो जाए। बैंक दर कम होने से क्या होगा, लोग ज़्यादा ऋण लेंगे, जो लोन है लोन ज़्यादा लेंगे। लोन ज़्यादा लेने से ये भी कहाँ जाएंगे, ये मार्केट में जाएंगे। मार्केट में किसी चीज़ की तो डिमांड करेंगे ना, जब डिमांड करेंगे तो फिर से क्या होगा, प्राइस बढ़ने लगेगा। ओके, इसी तरह सार्वजनिक व्यय है। सार्वजनिक व्यय का मतलब है कि गवर्नमेंट है, यहाँ पर गवर्नमेंट है वो खर्च बढ़ा दे, व्यय बढ़ा दे, तो वो भी क्या करेगी ना, किसी ना किसी चीज़ में तो निवेश करेगी ना। जैसे कि अगर वो किसी सड़क बना रही है तो सड़क को बनाने के लिए भी किसी मजदूर की ज़रूरत पड़ेगी ना, तो मजदूर कौन होंगे, लोग ही तो होंगे। और इसके लिए सड़क बनाने के लिए गवर्नमेंट को और चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि बालू, सरिया, सीमेंट, बहुत सारे रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी। ये कहाँ जा कर के खरीदेंगे, ये भी तो मार्केट में जा कर के ही वो गवर्नमेंट खरीदेगी। तो मार्केट में ही एटलीस्ट पैसा कहाँ चला गया, सब मार्केट में ही चला गया ना। तो मार्केट में जाएंगे तो फिर से क्या होगी, डिमांड बढ़ने के कारण प्राइस बढ़ेंगे। और जो लोग हैं जिन्हें यहाँ पर रोजगार मिला है, गवर्नमेंट ने इन लोगों को रोजगार दिया है, ये भी क्या करेंगे, इनके पास भी पैसा आएगा, ये पैसे लेके कहाँ जाएंगे, मार्केट में जाएंगे। और ये भी क्या करेंगे, मांग करेंगे। मांग करेंगे तो क्या होगा कि जो वस्तुएं और सेवाएं होंगी इनके, इनमें वृद्धि होने लगेगी। इसी तरह हम लोग देखेंगे कि जो सरप्लस होता है, अधिशेष होता है, लोगों के पास जितना अधिक सरप्लस बचेगा वो जाएंगे मार्केट में और क्या करेंगे, चीज़ों की मांग करेंगे, जिससे क्या होगा, पैसे बढ़ने लगेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जैसे कि जब गवर्नमेंट इन सारी चीज़ों का ध्यान रखते हुए कि ये सारी चीज़ें ना बढ़े, जैसे कि मान लेते हैं किसी गवर्नमेंट ने एक साथ बहुत सारे लोगों को रोजगार दे दिया, सभी लोगों को मान, मानते हैं उसने 100% जो रोजगार था लोगों के लिए दे दिया, उसने सार्वजनिक व्यय बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, तो क्या होगा, इससे मांग बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। जब मांग बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्यों मांग बहुत ज़्यादा क्यों बढ़ जाएगी, लोगों, सभी लोगों के पास क्या होगा, ज़्यादा रुपया आ जाएगा। जब ज़्यादा रुपया आ जाएगा तो वो क्या करेंगे, ज़्यादा मांग करेंगे, ज़्यादा मांग करेंगे तो इससे क्या हो सकता है, मांग जनित मुद्रास्फीति उत्पन्न हो सकती है। जब मांग जनित मुद्रास्फीति ज़्यादा उत्पन्न होगी तो इससे क्या होगा, जो अर्थव्यवस्था होगी उस पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा ना, अर्थव्यवस्था होगी वो एकदम अव्यवस्थित हो जाएगी। तो इस चीज़ से बचने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, इस चीज़ को अपनाती है जिसको नाम दिया गया है non accelerating inflation rate of unemployment. इसका मतलब क्या है कि वो अनएम्प्लॉयमेंट को इस तरह से कम करती है कि इन्फ्लेशन का रेट है वो उसके कंट्रोल से बाहर ना चला जाए। ओके, तो इसीलिए अब देखिए यहाँ पर ही एक बात आती है कि आप लोग तो, आप लोगों ने सुना होगा कि जो नोट हैं जो नोट है वो कौन जारी करता है? आरबीआई। यानी कि आरबीआई भी तो एक तरह से क्या है, गवर्नमेंट का ही तो एक उपकरण है ना। अब देखिए, आप ऐसा क्यों नहीं सोचते कि जो सरकार है उसके पास तो मशीन है नोट छापने की, तो वो क्यों ना ऐसे एक एक करोड़ रुपए छाप के सभी लोगों को दे देती है मुफ्त में और हम लोग उसका यूज़ कर लेते हैं। अब आप सोचिए कि हर व्यक्ति को वो एक एक करोड़ रुपए दे देती है, मान मान लीजिए, तो सभी के पास एक करोड़ रुपए होगा। अब ये सभी एक साथ मार्केट में जाएंगे तो जो प्राइस आज जो चीज़ एक रुपए की है शायद वो एक लाख दस लाख की हो जाए। ओके, तो इन पैसों का कोई भी मतलब नहीं रह जाता। और साथ में ये क्या करेंगे, ये रुपए जा कर के अर्थव्यवस्था को तहस नहस कर देंगे। देखिए इसका एक मैं एग्जांपल देता हूँ। ऐसी ही कंडीशन एक बैनर जो वेनेजुएला है वहाँ पर है। देखिए जो ये वेनेजुएला है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अप्रैल 2019 के जो आंकड़े हैं इसके अनुसार यहाँ की जो मुद्रास्फीति की दर है वो कितनी बढ़ गई है। वो 100, 200, 300, 400 परसेंट नहीं बल्कि लाखों में उसकी वृद्धि हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो लाख बयासी हजार से भी ज़्यादा परसेंटेज में इसकी वृद्धि हुई है। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, अब ये देखिए यहाँ पर 2019 का ये डाटा है। अभी हम लोग कहाँ चल रहे हैं, दिसंबर 2020 में हम लोग चल रहे हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे लगभग में 3 लाख का आंकड़ा है वो भी पार कर गई होगी। ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि एक रुपये बराबर यहाँ पर जो पहले एक रुपए की जो चीज़ मिलती थी वो आज कितने रुपए की मिल रही होगी, लगभग में 3 लाख रुपए की। ओके, कितने रुपए की मिल रही होगी, 3 लाख रुपए की। अब देखिए रुपए क्या है, ये हमारे देश की डोमेस्टिक करेंसी है। हमारे देश की डोमेस्टिक करेंसी मतलब घरेलू मुद्रा है। इसी तरह जो वेनेजुएला की भी कोई ना कोई तो होगी जो उनकी, उनके देश की मुद्रा होगी, उसको क्या कहते हैं, बॉलीवर बोलते हैं। ओके, बॉली बॉलीवर बोलते हैं। देखिए बॉलीवर है वो इस देश की घरेलू मुद्रा है, जिस तरह हमारे देश की घरेलू मुद्रा रुपया है। ओके, तो सभी देशों की अपनी मुद्राएं होती हैं, जैसे यूएसए के डॉलर है, इसी तरह आप लोग देख सकते हैं। अब देखिए मैं एग्जांपल दूंगा वो सभी किस में दूंगा, रुपए में दूंगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे बॉलीवर बोलूँगा तो शायद बाद में आप जाकर के कंफ्यूज है कि ये बॉलीवर ऐसी क्या बाला आ गई। ओके, तो इसलिए मैं यहाँ पर हर जगह अपने देश का उदाहरण लेके चलूँगा, जिससे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। अब आप सोचिए जो चीज़ यहाँ पर एक रुपए की मिल रही थी वही चीज़ यहाँ पर अब कितने रुपए की मिल रही होगी, 3 लाख रुपए की। तो आप लोग सोच सकते हैं यहाँ पर कैसी कंडीशन होगी। अब देखिए मैं आपको एक एग्जांपल के रूप में समझाता हूँ यहाँ पर कैसी कंडीशन होगी कि देखिए इतने सारे रुपए, इतने सारे रुपए लोग वहाँ पर लेके जाते हैं। आपको लगता होगा कि ये बहुत अमीर इंसान है, आपको ऐसा लगता होगा कि ये कौन सी जाकर के प्रॉपर्टी खरीदने वाला है, लेकिन इतने रुपए आप देंगे तो वहाँ पर ऐसे चार ठो आपको टमाटर पकड़ा के भेज देगा, कहेगा जाइए। क्योंकि ऐसा देखिए जो एक रुपए की चीज़ थी, मैं यहाँ पर बॉलीवर है लेकिन मैं यहाँ पर आप समझिए कि इंडिया में ऐसी कंडीशन होती तो क्या होता, जो एक रुपए की चीज़ थी वो आज कितने रुपए की मिल रही होगी, वो आज मिल रही होगी 3 लाख रुपए की। ओके, और टमाटर मान लेते हैं कि जो टमाटर हैं वो 100 रुपए के जी हैं, 100 रुपये प्रति किलो।
तो आज उसकी कीमत कितनी हो जाएगी, तीन लाख से आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो लगभग में कितना हो जाएगा, तीन करोड़ के आसपास। यानी कि तीन करोड़ रुपए लेके जाएंगे तो आपको ऐसे चार टमाटर पकड़ा देगा। और आप ऐसे इसको इतने सारे, आप देखिए ये व्यक्ति है, अब यहाँ पर कितनी सारी डिफिकल्टी आती होंगी इन लोगों के लिए कि अब ये इतने से टमाटर लेके आया, अब देखिए चार ठो टमाटर के लिए तो इतना सारा रुपए इसके लिए मिला, और इसको जब पूरे ठेले भर करके ये अपने टमाटर बेचेगा तो क्या होगा, इसके पास इतना रुपया हो जाएगा कि इसको ट्रक में ले जाना पड़ेगा। अब देखिए बेचारे वैसे ही गरीब इंसान है, ये सारी चीज़ें ठेले में ला के बेच रहे हैं, लेकिन इसको जब पैसा ले जाना पड़ेगा तो किसमें ले जाना पड़ेगा, एक ट्रक में ले जाना पड़ेगा। अब ये ट्रक को कैसे कैरी करेगा, और बेचारा ट्रक भरते भरते इसकी हालत कैसी हो जाएगी, इस तरह की हो जाएगी। और जब ये जाकर के अनलोड करेगा तो इसकी हालत कुछ इस तरह की हो जाएगी। देखिए इन सारी चीज़ों को ध्यान से समझिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ की जो ऐसी कंडीशन आ गई कि आप इतनी सी चीज़ खरीदने के लिए आपको इतना सारा पे करना पड़ रहा है, मतलब एक किलो टमाटर खरीदने के लिए भी आपको करोड़ों में रुपए देने पड़ रहे हैं, मतलब ऐसी कंडीशन है। मतलब करोड़ों रुपए की जगह पे आप यहाँ पर बोल सकते हैं कि करोड़ों बोलीवर आपको देने पड़ रहे हैं। बोलीवर क्यों, बोलीवर वहाँ की क्या है, करेंसी है। ओके, अब देखिए जब ऐसी कंडीशन आई वहाँ पर, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको क्लियर करके दिखाता हूँ। जब ऐसी कंडीशन आई तो लोगों ने कहा कि अब ये इंसान है बेचारे वैसे ही क्या है, पुअर मैन है, अभी तो बेचारा ठेले पर सामान बेच रहा है, तो ये एक ट्रक करके क्या पैसे ले जाएगा। तो इन लोगों ने एक दूसरा सिस्टम स्टार्ट कर दिया, इन्होंने बार्टर सिस्टम यहाँ पर स्टार्ट कर दिया। क्या स्टार्ट कर दिया, बार्टर सिस्टम। इन्होंने क्या स्टार्ट कर दिया, बार्टर सिस्टम। इसको हिंदी में कहते हैं वस्तु विनिमय, वस्तु विनिमय। अब देखिए वेनेजुएला के लोग हैं, बार्टर सिस्टम क्या है, देखिए प्राचीन समय में पहले क्या होता था, बार्टर सिस्टम भी, बार्टर सिस्टम ही चलता था, यानी कि वस्तु विनिमय चलता था। इसमें क्या होता है, जैसे एक किसी के पास टमाटर हैं, किसी के पास टमाटर हैं, अब <clears throat> इसके लिए आलू की आवश्यकता है, तो ये लेकर के जाएगा किसी के पास जिसके पास आलू होंगे, और ये कहेगा भैया आप हमसे आलू ले लीजिए, ये हमसे टमाटर ले लीजिए और हमें आलू दे दीजिए। तो ये क्या हुआ, एक तरह का विनिमय हुआ, लेकिन ये किस तरह का, ये मुद्रा, यहाँ पर मुद्रा का आदान प्रदान नहीं हो रहा है, बल्कि मुद्रा की जगह पर यहाँ पर क्या दिया जाता है, वस्तु दी जाती है। इसीलिए इसको क्या नाम दिया गया, इस प्रक्रिया को नाम दिया जाता है, इस व्यवस्था को नाम दिया जाता है वस्तु विनिमय। क्योंकि यहाँ पर वस्तु के द्वारा, क्योंकि टमाटर क्या है, एक वस्तु है, इसके द्वारा हमने दूसरी वस्तु है उसको खरीद लिया, क्योंकि यहाँ पर हमने किसका उपयोग नहीं किया, मुद्रा का उपयोग नहीं किया, तो इसीलिए इसको वस्तु विनिमय नाम दे दिया गया मुद्रा की जगह। ओके, तो इसी को इंग्लिश में कहते हैं बार्टर सिस्टम। अब वहाँ के लोग क्या यूज करते हैं, बार्टर सिस्टम यूज करते हैं। देखिए इस बारे में बहुत ही विस्तृत में बा-, बात करेंगे कि जो वहाँ की गवर्नमेंट है वो मुद्रा का अवमूल्यन क्यों नहीं कर देती है, वो ऐसा क्यों नहीं कर देती है दोबारा से सारी करेंसी जारी करके और दोबारा से एक नया नया नोट लेके आए। तो ऐसा नहीं है। देखिए ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ये इंटरनेशनल लेवल पे कनेक्टेड होती है, सब कुछ बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है। जब हम लोग बैंकिंग सिस्टम पढ़ेंगे तब वहाँ पर आपको समझ में आए, आएगा कि वहाँ की जो व्यवस्था है वो क्यों नहीं कंट्रोल हो रही है। ओके, तो देखिए इसीलिए कहा जाता है कि हम ज़्यादा मुद्रा है उसको जारी नहीं कर सकते। ज-, अगर हम ज़्यादा मुद्रा को जारी कर देंगे तो यहाँ की तरह ही कंडीशन आ जाएगी। देखिए यहाँ की गवर्नमेंट थी, ये बाहर ऋण लेती थी और क्या करती थी, इसको चुकाने के लिए अपने देश में क्या करती थी, जो मुद्रा होती थी उसको जारी कर लेती थी। देखिए यहाँ की गवर्नमेंट थी वो ज़्यादा ऋण लेती थी और लोगों के ऊपर खर्च करती थी, पब्लिक के ऊपर खर्च करती थी और इसको चुकाने के लिए वो क्या करती थी, नए नोट जारी करती रहती थी। तो यही कंडीशन वो लगातार जारी करती रही और यहाँ पर एक समय ऐसा आया कि वहाँ की अर्थव्यवस्था थी, वहाँ का जो इन्फ्लेशन था वो कंट्रोल के बाहर चला गया। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आगे। चलिए हम लोग देखते हैं दूसरा कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन। इसे क्या कहते हैं, इसको हिंदी में कहते हैं लागत जनित मुद्रास्फीति। लागत जनित मुद्रास्फीति। ओके, लागत जनित का मतलब क्या है, देखिए पहले में हमने देखा था कि जो प्राइस क्यों बढ़े थे, प्राइस बढ़ने का कारण था कि मांग बढ़ गई थी। ओके, जब मांग बढ़ जाती है तो भी क्या हो सकता है, प्राइस बढ़ सकता है। दूसरा प्राइस बढ़ने का कारण क्या हो सकता है, हो सकता है कि लागत बढ़ जाए। जैसे कि हम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करते हैं, जब हम इनका उत्पादन करते हैं, इनके उत्पादन करने की प्रक्रिया में लागत बढ़ जाए। जब लागत बढ़ जाए तो इससे क्या होगा, जो प्रोडक्ट बनेगा उसकी भी तो कीमत बढ़ जाएगी। अब ये देखिए लागत क्यों बढ़ सकती है, हो सकता है देखिए यहाँ पर कि जो कच्चा तेल, इसमें जो रॉ मटेरियल यूज किया जाता है उसका प्राइस बढ़ जाए। एग्जाम्पल के लिए कच्चा तेल है, अब देखिए इस कच्चे तेल का अगर दाम बढ़ जाए तो इस कच्चे तेल का उपयोग कहाँ होता है, जो फैक्ट्री होती है वो लोग ईंधन के रूप में इसका उपयोग करती है। जब उनके लिए तेल महँगा मिलेगा तो वो क्या करेंगी, वो अपनी जेब से तो इस तेल का पैसा नहीं देंगी, बल्कि जो प्रोडक्ट बनेगा ना, इस प्रोडक्ट में ही क्या करेंगी, इस पैसे को ऐड कर देंगी, इन रुपए को जोड़ देंगी। जब इन इसमें इसको जोड़ देंगे तो क्या होगा, उत्पाद होगा, उसका प्राइस बढ़ जाएगा। ओके, फिर दूसरा कारण क्या हो सकता है लागत बढ़ने का, हो सकता है मजदूरी बढ़ जाए।
मजदूरी बढ़ जाए, जैसे कि पहले जो मजदूर थे वो सौ रुपये प्रतिदिन पर मिल जाते थे, लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा प्रावधान बना दिया कि अब पाँच सौ रुपये प्रतिदिन पर मजदूर मिल रहे हैं। ओके, अब पाँच सौ रुपये प्रतिदिन पर मजदूर मिल रहे हैं तो क्या हुआ, अब जो यहाँ पर औद्योगिक इकाइयाँ हैं वो अपनी जेब से तो चार सौ रुपये जो एक्स्ट्रा दे रही हैं वो नहीं देंगी, बल्कि क्या करेंगी, जो जो चार सौ रुपये हैं ये कहाँ ऐड कर देंगी, जो उत्पाद होगा उनका जो प्रोडक्ट होगा उसी में इस चार सौ रुपये को भी ऐड कर देंगी। ओके, तो क्या होगा, इससे भी जो प्रोडक्ट होगा, अंतिम उत्पाद होगा, उसका प्राइस बढ़ जाएगा। ओके, अब देखिए इसी कारण बहुत सारे इस तरह के रीज़न हो सकते हैं जिस कारण लागत बढ़ जाए। अब देखिए इन सभी के कारण लागत बढ़ जाएगी तो हम इसे क्या कहेंगे, कॉस्ट पूल इन्फ्लेशन कहेंगे। ओके, क्यों? क्योंकि लागत बढ़ गई, लागत बढ़ने से अंतिम उत्पाद का जो प्राइस होगा वो भी बढ़ जाएगा। ओके, तो इसी को हम क्या कह देते हैं, लागत जनित मुद्रास्फीति। क्योंकि यहाँ पर इन्फ्लेशन क्यों उत्पन्न हुआ, क्योंकि यहाँ पर लागत बढ़ गई थी। लागत क्यों बढ़ गई थी, हो सकता है जो रॉ मटेरियल होता है उसका कॉस्ट बढ़ जाए, हो सकता है जो मजदूरी हो वो बढ़ जाए। इन कारणों से क्या होता है कि लागत बढ़ जाती है। और तीसरा क्या हो सकता है कि संरचनात्मक स्ट्रक्चरल मुद्रास्फीति हो सकती है। अब इसका क्या मतलब है, यहाँ पर संरचनात्मक, संरचनात्मक मुद्रास्फीति इसको बोलते हैं। ओके, संरचनात्मक मुद्रास्फीति का मतलब क्या होता है, अब देखिए इसका मतलब होता है कि यहाँ पर देखिए जो उत्पादन है वो भी सेम है। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा था कि उत्पादन की कमी बढ़ जा रही थी, लेकिन यहाँ पर उत्पादन भी सेम है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मांग भी उतनी ही है। मान लेते हैं जैसे कि 100 केजी यहाँ पर टमाटर हैं, 100 केजी टमाटर हैं मार्केट में, ओके, और मांग है वो भी 100 केजी की है, 100 केजी टमाटर की ही मांग है। लेकिन क्या हुआ यहाँ पर भंडारण की कमी कारण, मतलब जो ये टमाटर हैं वर्ष भर हम इन्हें नहीं रख सकते ना, इसके लिए हमें कोल्ड स्टोरेज की ज़रूरत पड़ेगी ना। जो कोल्ड स्टोरेज की अगर कमी होगी तो हम इनका संरक्षण नहीं कर पाएंगे। तो क्या हो जाएगा, इन 100 केजी में से मान लेते हैं कि 30 केजी टमाटर थे वो सड़ गए। ओके, जब ये सड़ सड़ जाएंगे तो अब यहाँ पर कितने अब हमारे पास बचेंगे, सिर्फ 70 केजी बचेंगे। अब इनका क्या हो जाएगा, प्राइस बढ़ जाएगा। ओके, इसी तरह क्या हो सकता है, परिवहन की सुविधा ना होने के कारण मान लेते हैं कि पूरे देश में 100 केजी टमाटर की मांग है और 100 केजी ही उत्पादन हुआ, लेकिन कुछ एरिया ऐसे हैं कि वहाँ पर परिवहन सुविधा ही नहीं है, मतलब रोड रेल ही नहीं है, तो वहाँ पर ये टमाटर हैं वो नहीं पहुँच पा रहे हैं समय से, तो क्या होगा, वहाँ पर जो टमाटर होगा वो महंगा बिकेगा। ओके, तो इस कारण भी हो सकता है कि जो प्राइस होंगे वो अराइज हो जाएंगे, बल्कि यहाँ पर मांग भी सेम है और उत्पादन भी सेम है, ये दोनों सेम होने के कारण भी प्राइस बढ़ सकता है। अब देखिए इसके अलावा भी और भी रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि जमाखोरी होता है, जमाखोरी होता है, काला बाजारी होता है, देखिए ये क्या होते हैं, जैसे बहुत सारे व्यवसायी होते हैं ना, बहुत सारे जो व्यापार करते हैं लोग, ये मिलके क्या कर लेते हैं, बहुत सारा जो अनाज होता है, जो खाद्यान्न चीज़ें होती है, इसको होल्ड कर लेते हैं। आप लोगों ने अक्सर सुना होगा प्याज के बारे में, प्याज प्याज और आलू के दाम बढ़ जाते हैं। ये जो बड़े-बड़े व्यापारी होते हैं, ये प्याज का बहुत बड़े अमाउंट में क्या कर लेते हैं, होल्ड कर लेते हैं अपने पास ला करके। इससे जो मार्केट होता है, जो मार्केट होता है यहाँ पर कमी होने लगती है। जब मार्केट में कमी होने लगती है तो इसका प्राइस जैसे बढ़ने लगता है हल्के हल्के, फिर ये क्या करते हैं, ला करके एक साथ में सारा प्याज डंप कर देते हैं, जिससे इनको काफ़ी मुनाफा हो जाता है। ओके, तो इन्हीं को कहते हैं कालाबाजारी, जमाखोरी, इन सब में आते हैं। ओके, तो इस तरह से भी प्राइस बढ़ सकते हैं। अब देखिए स्ट्रक्चरल मुद्रास्फीति होती है, ये जो होती है ये अधिकांश कहाँ पाई जाती है, ये विकासशील देशों में या फिर अल्प विकसित देशों में पाई जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखिए ये ऐसे देश हैं, इनके पास जैसे कि भारत है, इसके पास भी कोल्ड स्टोरेज की कमी है, हर जगह परिवहन सुविधा अभी भी नहीं है, हमारे पास जो रेल तंत्र है वो अभी इतना स्ट्रांग नहीं है, सड़कें हैं अभी उनकी भी कंडीशन ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो इस तरह की मुद्रास्फीति भारत में उत्पन्न होती ही रहती है। अब देखिए लागत जनित मुद्रास्फीति भी उत्पन्न होती रहती है, क्योंकि भारत है वो तेल के क्षेत्र में आत्मनिर्भर नहीं है। तो देखिए जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल का दाम बढ़ेगा तो यहाँ पर ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। और डिमांड पुल इन्फ्लेशन है वो भी भारत में बना रहता है, क्योंकि भारत एक विकासशील देश है। भारत के अंदर लगातार रोजगार उत्पन्न होते हैं। आप लोग देखते हैं कि रोजगार के लिए डेली दंगे होते रहते हैं और गवर्नमेंट भी वादा करती रहती है कि हम रोजगार देंगे। तो रोजगार उत्पन्न होना यहाँ स्वाभाविक है, क्योंकि हमारा देश विकासशील है। जहाँ पर विकास होगा तो वहाँ पर रोजगार बढ़ेंगे बढ़ेंगे। आय देखिए लगातार बढ़ती है क्योंकि हमारा विकासशील देश है। तो इस तरह की भी मुद्रास्फीति उत्पन्न होती है। तो इसका क्या तात्पर्य हुआ, जो भारत देश है यहाँ पर तीनों तरह के जो इन्फ्लेशन है वो आपको देखने को मिलेंगे। ओके, और जो देखिए ये वाला स्ट्रक्चरल है ये आपको विकसित देशों में कम देखने को मिलेगा। जो विकसित देश होते हैं यहाँ पर आपको कम देखने को मिलेगा। ओके, और जो विकासशील देश होते हैं, अल्प विकसित देश होते हैं, वहाँ पर इन तीनों तरह की मुद्रास्फीति आपको देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अभी हम लोगों ने देख लिया कि मुद्रास्फीति में जो वर्गीकरण था उसमें कारण के आधार पर मुद्रास्फीति हमने देख लिया। अब हम लोग देखते हैं दर के आधार पर मुद्रास्फीति, आखिर कैसे दर के आधार पर हम लोग हम लोगों ने वर्गीकरण किया है। तो इसमें देखिए जब दर होती है, जो रेट होता है, जब मुद्रास्फीति जीरो से तीन परसेंट के बीच में होती है, जो मुद्रास्फीति की दर अगर जीरो से तीन परसेंट के बीच में होती है तो हम इसे क्रीपिंग इन्फ्लेशन नाम देते हैं, यानी कि रेंगती हुई, रेंगती हुई मुद्रास्फीति। ओके, इसके अलावा देखिए 3 से 10% के बीच में होता है तो इसे हम वॉकिंग इन्फ्लेशन बोल देते हैं। 10 से 30% के बीच में होता है तो इसे हम रनिंग बे इन्फ्लेशन बोलते हैं। अगर 30% से अधिक होता है तो इसे हम क्या बोलते हैं, हाइपर एक ग्लोपिंग इन्फ्लेशन बोलते हैं। अब देखिए वॉकिंग इन्फ्लेशन है, इसको चलती हुई मुद्रास्फीति बोलते हैं, चलती हुई मुद्रास्फीति। ओके, रनिंग वे मतलब भागती हुई, भागती हुई मुद्रास्फीति। और हाइपर होती है, इसका मतलब होता है चरम। अब देखिए ये वाली होती है, ये किसी भी देश की अर्थ, अगर ये वाली अगर उत्पन्न हो जाती है तो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही घातक होती है, यानी कि वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। इस अवस्था में पहुँचने पर अगर किसी भी देश की जो इन्फ्लेशन रेट है वो इस अवस्था में पहुँच जाता है तो माना जाता है कि हम उसे कंट्रोल नहीं कर सकते, जो गवर्नमेंट है गवर्नमेंट अब कंट्रोल नहीं कर सकती। अब देखिए इस वाली अवस्था में होता है तो वो माना जाता है कि अब आपको कंट्रोल करना ही करना है, वरना क्या हो जाएगा, वो चरम में पहुँच जाएगी। अब देखिए सबसे पहले वाले नंबर पे आती है, ये देखिए ये विकसित देशों में आपको देखने को मिलेगी। कहाँ? जो विकसित देश होते हैं जैसे कि यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, आपको यूरोपियन देश देखने को मिलेंगे, ऑस्ट्रेलिया देखने को मिलेगा, ये सारे देश हैं ये पहली वाली कंडीशन में आते हैं क्योंकि यहाँ पर विकास हो चुका है, वो धीमी गति से यहाँ पर विकास होता रहता है। और देखिए 3 से 10% के बीच में कौन से देशों की, कौन से देश आते हैं, वो विकासशील देश आते हैं। जो डेवलपिंग कंट्री हैं, जो विकासशील देश हैं, वो इसमें आते हैं क्योंकि यहाँ पर तीव्र गति से आप लोग देखेंगे कि रोजगार सृजित होते हैं, लोग आय बढ़ती है, आधारभूत संरचना का निर्माण होता है, इन सभी चीज़ों का निर्माण होता है। इस कारण क्या होता है, यहाँ पर इन्फ्लेशन का रेट होता है वो थोड़ा हाई होता है। ओके, अब यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि जो इन्फ्लेशन है वो क्या होता है कि आउट ऑफ कंट्रोल जाने लगता है हल्के हल्के, 30% से ऊपर जैसे ही जितना बढ़ता है माना जाता है कि अब इसे कंट्रोल में लाना चाहिए। ये अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा संकेत नहीं है, बल्कि ये वाला क्या है, अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा संकेत है। अब देखिए इन्फ्लेशन है वो इस बीच में रहता है तो माना जाता है कि जो हमारी अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है वो अच्छी कंडीशन में है, यानी कि आर्थिक समृद्धि जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो हो रही है। ओके, लेकिन अगर वो यहाँ से जैसे जैसे इधर बढ़ती है तो माना जाता है ये अर्थव्यवस्था के लिए घातक है, अब इसको कंट्रोल करना चाहिए। अगर वो इसमें पहुँच जाती है तो वो बहुत ही खतरनाक होता है। आप लोग देखेंगे यहाँ पर 30%, और अभी हमने देखा था वेनेजुएला का हमने उदाहरण लिया था, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि उसकी तो लगभग में लाखों में पहुँच गई, तो आप देख सकते हैं कि उसको कंट्रोल करना तो बहुत ही मुश्किल है। ओके, अब वहाँ पर तो भगवान ही मालिक है कि वहाँ पर क्या होगा। अब देखिए मैं आपसे 3 क्वेश्चन पूछता हूँ।
देखिए मैं आपसे तीन क्वेश्चन पूछता हूँ। पहला क्वेश्चन है जो मैंने अभी बताया था कि जो इन्फ्लेशन है सबसे हाईएस्ट कहाँ पे, वेनेजुएला में। तो सेकंड कौन सा देश है जहाँ पर इन्फ्लेशन रेट सबसे ज़्यादा है? ओके, इन्फ्लेशन रेट है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? और दूसरा क्वेश्चन है कि जो इंडिया में इन्फ्लेशन रेट है वो कितना है, इन्फ्लेशन रेट कितना है? और तीसरा क्वेश्चन है आपको बताना है जो डिमांड पुल इन्फ्लेशन है इसमें आर्थिक समृद्धि होती है वो दर्ज होती है कि नहीं। ओके, यानी कि यहाँ पर जो इकोनॉमिक ग्रोथ होती है वो आपको देखने को मिलेगी कि नहीं। अगर यहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो क्या मांग जनित मुद्रास्फीति उत्पन्न होगी या नहीं, ये आपको बताना है। चलिए हम लोग इस video को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। अगर आप लोगों की ये video पसंद आई तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें।